मैं वकील हूं Manish kasyap का, मैं आज बेल करा के निकला, ये लोग जेल भेज रहे हैं लोकसभा चुनाव के पहले। क्या मजाक है महाराज, कुछ भी न्यूज चला दीजिएगा। मैं प्रशासन से, जिला प्रशासन से मैं ये एक अनुरोध करता हूं, प्रार्थना करता हूं कि आप लोग Manish kasyap को सुरक्षा मुहैया करें। कि Manish kasyap को अगर देखने के लिए लोग जुट जाते हैं तो इसमें Manish kasyap का क्या दोष है।
लोकसभा चुनाव से पहले ही सन ऑफ बिहार कहे जाने वाले Manish kasyap पर एक FIR हो जाती है। उसी को लेकर आज Manish kasyap Motihari court में भी पहुंचे थे, साथ में वकील एस के पंकज सर थे। सर, क्या मैटर था आज का?
Manish kasyap नरकटिया बाजार पर किसी अपने मित्र से मिलने गए थे, कोई उनके फैन होंगे, चाहने वाले लोग हैं, तो आप सब लोग जानते हैं कि Manish kasyap किसी का दिल निराश नहीं करते हैं, किसी को किसी का दिल छोटा नहीं करते हैं। जब भी कोई उनसे मिलने की इच्छा जताता है, उनको बुलाने की इच्छा जताता है, उनके साथ सेल्फी लेने की इच्छा जताता है, उनको छूने की इच्छा जताता है, या उनसे या उनसे किसी भी तरह का फेवर चाहता है, कोई मुसीबत में है, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम है, कोई आर्थिक समस्या है, तो Manish kasyap को याद करता है और Manish kasyap उससे मिलने चले जाते हैं। तो अभी इन दिनों क्या है कि Manish kasyap जो शुरू से करते आए हैं कि अगर कोई टैलेंटेड बच्चा है, जैसे आपने देखा कि सोनू जो लड़का था, सोनू यादव, तो उनको जो है वो भी उन्होंने क्या किया था कि जाकर के मोबाइल दिया था और प्रोत्साहित करके पूरे इंडिया में वायरल कर दिया था, जिन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से सवाल पूछा था कि हाँ हमारे पापा शराब पीते हैं और हमको पढ़ के आईएएस बनना है, हमको मुख्यमंत्री जी बना दीजिए। तो उनका उसको जिस तरह से Manish kasyap ने वायरल किया सोनू यादव जी को, तो अपने आप में ये अद्भुत है। उसके बाद विमल यादव जी की हत्या हुई थी, पत्रकार विमल यादव जी की, तो Manish kasyap जेल में थे, आर्थिक पीड़ा झेल रहे थे, पूरा मतलब सारा का सारा पूंजी उनका खत्म हो चुका था, फिर भी कहीं से अपना अरेंज करके और उनका जो वाइट मनी था और उन्होंने पत्रकार विमल यादव जी के पास पैसा भेजा था। उसके अलावा कुछ और मजदूर भाई थे, एक अमरिंदर यादव साथ में जो है वो सात आठ मजदूर भाई थे, उनके पास भी वो जो है वो पैसा लेकर के और उनकी पूज्य माता श्री जो है वो गई थी और जा करके उनको दी थी। उसी सिलसिले में नरकटिया बाजार के एक हैं हमारे भाई, उनका नाम भी हम नहीं ले पा रहे हैं, उनके लिए मुझे डर है कि अब उनको कोई तंग ना करने लगे। उनके पास वो गए थे और जा करके और उनसे मिले, तब तक दस दस बारह पंद्रह लोग इकट्ठा हो गए। अब जब इकट्ठा हो गए तो प्रशासन ने उसके लिए उन पर केस कर दिया, एक सौ इकतालीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ अट्ठासी, एक सौ सैंतालीस एफ, ये सब का जो है वो कुछ और धारा को लगा करके उन्होंने केस कर दिया प्रशासन के लोगों ने। तो अब मुझे बताइए कि Manish kasyap को अगर देखने के लिए लोग जुट जाते हैं तो इसमें Manish kasyap का क्या दोष है।
और आप कह रहे हैं कि आप परमिशन लेकर के और चुनावी सभा करिए, तो बिल्कुल सही बात है। चुनाव प्रचार हो, चुनावी सभा हो या चुनावी जनसंपर्क अभियान हो, ये सारी चीजें करी जाती हैं परमिशन लेके। लेकिन चुनाव लड़ना हो तब तो। अब मैं अगर एलवी शाह जी के घर पे ढाका जाऊं और जा करके और आपसे जो है वो कहूं कि देखिए बिहार में सिस्टम में बदलाव जरूरी है, बदलाव या सिस्टम को जो है वो फिर से वही सिस्टम रहे, ये सारी बातें अगर मैं कहता हूं तो ये कोई पॉलिटिकल प्रचार प्रसार नहीं है, हमारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। Article 19 A of Indian Constitution gives us the power to freedom of speech, उसी के तहत वो बोल रहे थे। लेकिन फिर भी उन पर केस कर दिया गया और आरोप यही सारे लगाए गए थे कि वो जो है वो बिना परमिशन के मीटिंग कर रहे थे, घूम रहे थे। तो अब अगर मैं यानी Manish kasyap अगर सेलिब्रिटी हैं, लोग अगर उन्हें मोहब्बत करते हैं, लोग उनको लाइक करते हैं, लोग उनके साथ जुड़ना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, तो उसमें Manish kasyap का क्या दोष है? तो मैं प्रशासन से, जिला प्रशासन से मैं ये एक अनुरोध करता हूं, प्रार्थना करता हूं कि आप लोग Manish kasyap को सुरक्षा मुहैया कराइए, क्योंकि अब वो कहीं जा रहे हैं तो लोग जुड़ जाए हैं, जुड़ जा रहे हैं, उनको देखने के लिए आ रहे हैं, उनसे मिलने के लिए आ रहे हैं, लोग उनके, उनके सामने जो है वो दीवाने की तरह जो है लोग उनसे मिलना चाह रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर आप देखिएगा तो उनको सुरक्षा की जरूरत है, प्रशासन को सुरक्षा देना चाहिए, न कि उन पर केस करना चाहिए था। लेकिन खैर, मैं अक्सर कहता हूं कि न्यायालय जो है सबको न्याय देने का काम करता है।
लोग तो यह भी कह रहे हैं, प्रशासन का भी आरोप था कि आचार संहिता का उल्लंघन किए थे, जिसकी वजह से FIR हुआ है।
नहीं, अगर मान लीजिए कि मेरे कारण अपने आप आचार संहिता का उल्लंघन हो जाता है तो इसमें मेरा दोष नहीं है, मैं अपना सामान्य गतिविधि कर रहा हूँ। अगर मेरा घर अगर है मान लीजिए कि संग्रामपुर के मधुबनी गांव में, संग्रामपुर थाना के मधुबनी गांव में, तो मैं जाऊंगा तो रास्ते में परशुरामपुर मिलेगा, रास्ते में तुरकौलिया मिलेगा, मेरा अगर मजुराहा में घर है तो रास्ते में कचहरी मिलेगा, जेल मिलेगा। अब जेल गेट पर जो प्रोटोकॉल्स है, अगर वो मैं जेल में जा कर के मुलाकाती में जाता हूं और नहीं पालन करता हूं तो एक अलग चीज है। और मैं मजुराहा आ रहा हूं और उस दौरान कुछ प्रोटोकॉल वो मतलब हट जाए तो प्रशासन बड़ा प्रोएक्टिवली अगर FIR कर देता है तो ये कहाँ से न्याय है? अगर प्रशासन को इतनी ही कानून व्यवस्था की चिंता है, तो अगरवा में तो गोली मार दी गई है एक औरत को, दिन दहाड़े गोली मार दिया गया है।
जी।
और उसके अलावा जो है कौन नहीं जानता है कि हर क्षेत्र में जो है वो कितना ऐसे अधिक संपत्ति है, जमीन माफिया को, बालू माफिया को, शराब माफिया को, शराबबंदी कितना परसेंट जायज है, कभी आके एक्साइज कोर्ट में देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा।
एक चीज अभी चल रही है कि बड़े बड़े न्यूज चैनलों में कि लोकसभा चुनाव से पहले Manish kasyap जेल जाएंगे, इसको किस रूप में देखते हैं? क्योंकि आज आप बता रहे हैं कि बेल भी मिल गया, सब चीजें बड़े बड़े न्यूज चैनल में चल रहा है कि मनीष
कौन चीज में जेल नहीं, मैंने वो लोग, वो लोग मतलब किस आधार पे बता रहे हैं?
हाँ, तो अब तो आधार वो बताएंगे ना, सीधा लिख रहा है, स्पष्ट टाइटल लिख रहे हैं।
देखिए, सच्चाई बात यही है, यही कारण है कि उन लोगों का व्यूज नहीं मिल रहा है। अब अगर अंबानी अडानी अंबानी अडानी का अगर जो है राधिका मर्चेंट का लहंगा और अंबानी का पेट दिखाने से अगर उनको जो है वो नहीं उधर से मिले तो जनता एक पैसा अब नहीं दे रही है इलेक्ट्रॉनिक चैनल्स को।
तो उल्टा सीधा लिखने से व्यूज मिल जाएगा।
यही कारण है इन लोगों का, उलुल जुलुल खबर दिखाते हैं, अपुष्ट खबर दिखाते हैं। मैं वकील हूं Manish kasyap का, मैं आज बेल करा के निकला, ये लोग जेल भेज रहे हैं लोकसभा चुनाव के पहले। क्या मजाक है महाराज, कुछ भी न्यूज चला दीजिएगा आप। आप कह रहे हैं कि जा सकते हैं जेल, सारे मामलों में बेल लेकर के आए हैं Manish kasyap, जिसमें दो मामले में उनको जो है क्लीन चिट मिल चुकी है, तीन मामले में क्लीन चिट मिल चुकी है, और एक मामला जो था उसमें आज ही हम बेल कराएं और आप कह रहे हैं कि जेल चले जाएंगे। तो कुछ भी चला दीजिए आप न्यूज, आप सपना में जो मन करे देख लीजिए, लेकिन सच्चाई इससे ही तरह है। और वैसी पत्रकारिता को जो है उसकी मैं आलोचना करता हूं, उसकी निंदा करता हूं।
तो चलिए, अभी हमारे साथ मोतिहारी जिला के मशहूर वकील एस के पंकज जी थे, जो Manish kasyap का वकील है, और आज उनको जो FIR दर्ज हुई थी आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप में, उन पर हाँ, हाँ, और सभी, और सभी जो धाराएं लगी थी सभी में बेल मिल गई है, लेकिन बहुत सारे न्यूज चैनल चला रहे हैं उनको लोकसभा चुनाव से पहले ही जेल होने वाली है।
और भी बहुत सारे धारा लगे थे, केवल आचार संहिता के।
तो इन सभी खबरों भ्रामक खबरों में ना पड़िए। बाकी आपको Shah Newz देख रहे थे, वीडियो देखने के लिए आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। आभार, जय हिंद, जय बिहार।